Hey, hello guys, welcome to Cloud Learning channel. I hope everyone is doing good. So, आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे टॉप IT certifications के बारे में। अगर आईटी में आप कैरियर बनाना चाहते हो या नए आए हो आप आईटी इंडस्ट्री में, तो ऑब्वियसली आप कैरियर बनाने के लिए आए हो, राइट? और क्या करना चाहिए, क्योंकि हम ना कई बार बहुत बंद रहते हैं या एक कोई भी प्लेटफॉर्म मिल गया तो हम उस पर काम कर लेते हैं। तो आई होप ये वीडियो काफ़ी लोगों के लिए यूज़फुल होने वाला है, क्योंकि इसमें आपको रियली में पता लगेगा कि मार्केट में एक्चुअली क्या डिमांड चल रही है। ये मेरा व्यू है, मे बी मैं थोड़ा सा गलत हो सकता हूँ इसमें, लेकिन यस ये मेरा व्यू है। तो मेरे हिसाब से जो सर्टिफिकेशंस आप कर सकते हो आज की डेट में जो मार्केट में हॉट है, वो ये सर्टिफिकेशंस कर सकते हो। आपका कुछ और व्यू हो तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में बताना, और अगर वीडियो आपके लिए यूज़फुल रहता है तो वो भी आप मुझको कमेंट सेक्शन के ज़रूर ज़रूर प्लीज़ कंफर्म करना, ठीक है। तो पहला सर्टिफिकेशन जैसे आप देख ही रहे हो, ये है साइबर सिक्योरिटी। साइबर सिक्योरिटी जो सर्टिफिकेशन है, मतलब आप साइबर सिक्योरिटी की बात कर लो या आप क्लाउड सिक्योरिटी की बात कर लो, है ना। अभी क्या है कि सिक्योरिटी का बहुत जल है। अभी अभी आप देख ही रहे हो कि मतलब लास्ट फोर फाइव ईयर्स से तो क्लाउड काफ़ी ज़्यादा पॉपुलर हो गया। तो अभी एक क्लाउड सिक्योरिटी की जॉब निकल गई। सिक्योरिटी काफ़ी इंपॉर्टेंट हो गई, पहले से भी काफ़ी इंपॉर्टेंट थी, बट अभी काफ़ी ज़्यादा पिक्चर में आ गई है। अभी हर चीज़ ओवर द क्लाउड चल रही है, आ, हर चीज़ मोबाइल पे, हर चीज़ अवेलेबल है। तो सिक्योरिटी बहुत ज़्यादा इंक्रीज़ हो गई है और ये बहुत हॉट टेक्नोलॉजी है, इसमें काफ़ी पैसा भी मिलता है। साइबर सिक्योरिटी में जाओ या क्लाउड सिक्योरिटी में जाओ, आपको बड़ी बड़ी कंपनी में जॉब मिलेंगी। एक्सेंचर हो गया, एच सी एल हो गया, और बहुत बड़ी बड़ी कंपनी में टी सी एस हो गया, बहुत जॉब्स हैं, तो उसके लिए जा सकते हो। नए हो तो सर्टिफिकेशन जो आप करोगे वो C I S S P S, C I S A S, C I S M है, ये सारे सर्टिफिकेशंस आप कोई भी सर्टिफिकेशंस अगर आप इनमें करते हो तो ये आपकी काफ़ी वैल्यू आपको ऐड करेगा। तो हमेशा सर्टिफिकेशंस के लिए ज़रूर जाना, ठीक है। वीडियो यहाँ तक देख लिया है, और अगर आप नए हो तो उस चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हो। काफ़ी सारे क्लाउड कंप्यूटिंग से रिलेटेड वीडियो मिल जाएंगे। ए डब्ल्यू एस की पूरी की पूरी प्ले लिस्ट पड़ी हुई है, वो बिल्कुल देखना, वो मिस मत करना। और Cloud Learning की मोबाइल ऐप है, वो डाउनलोड कर सकते हो। Play store में जाओ, cloud learning without space download कर लो, और टाइप करोगे तो मिल जाएगी। और जेड क्यू के एफ एन ये उसमें ऑर्गेनाइजेशन कोड डालना है, ठीक है। प्रमोशन में ज़्यादा टाइम नहीं लगाएंगे, लेकिन एप्लीकेशन आप ज़रूर डाउनलोड करके देखो, बहुत ज़्यादा इंटरेस्टिंग चीज़ें आपको मिल जाएंगी। पहला सर्टिफिकेशन हो गया आपका साइबर सिक्योरिटी, और क्लाउड सिक्योरिटी में आप आराम से जा सकते हो, ठीक है। काफ़ी ज़्यादा अपॉर्चुनिटीज़ हैं इसमें।
अभी आते हैं दूसरे सर्टिफिकेशन पे। दूसरा सर्टिफिकेशन जो चल रहा है वो है आपका डिमांड में क्लाउड आर्किटेक्ट, ठीक है। तो आर्किटेक्ट के लिए आप आराम से इसमें जा सकते हो और आर्किटेक्ट की काफ़ी सारी जॉब्स हैं। AWS अभी तक टॉप पे चल रहा है, according to me Microsoft Azure काफ़ी अच्छा कर रहा है। तो या तो AWS का सर्टिफिकेशन कर लो या एज्योर का सर्टिफिकेशन कर लो, ठीक है। काफ़ी ज़्यादा डिमांड है, काफ़ी सारी जॉब्स हैं इन दोनों पार्ट्स में, ठीक है। तो यहाँ पे आप जा सकते हो, अगर आप काम करते हो उसमें तो काफ़ी ज़्यादा आपके लिए अपॉर्चुनिटीज़ हैं, ठीक है। Salary around thirty lakhs per annum तक यहाँ पे जा रही हैं क्लाउड आर्किटेक्ट में। क्लाउड सिक्योरिटी में भी अराउंड थर्टी लैक्स पर एनम तक जा रही हैं इंडिया की अगर मैं बात करता हूँ। और यूएस में तो भाई बल्ले बल्ले है, टू लैक्स पर डॉलर आप देख ही रहो, अब काफ़ी होता है यार, डेढ़ लाख डॉलर काफ़ी होता है। अभी आप देखोगे अगर डेढ़ लाख डॉलर आपको मिल रहा है तो अप्रॉक्सीमेटली वन सी आर करीब पार कर जाता है अगर आप यूएस में जॉब कर रहे हो तो। हालांकि वहाँ के एक्सपेंसेस अलग हैं, that is a different thing, लेकिन जो अगर आप एक ओवरऑल देखोगे तो आपको क्लाउड IT cloud architect अगर आपको एक्सपीरियंस हो गया है अराउंड सिक्स सेवन ईयर्स का तो आप एक्सपेक्ट कर सकते हो ट्वेंटी टू थर्टी आपको इजीली मिल जाएगा, ठीक है। ये आज के डेट की मेरी अकॉर्डिंगली व्यू है, आपका कुछ और व्यू है तो मुझको ज़रूर शेयर करना। इसमें AWS का सर्टिफिकेशन या AWS की ट्रेनिंग लेना चाह रहे हो तो एक नया बैच ऑलरेडी शुरू कर रहा हूँ, बहुत रीजनेबल है। अगेन वही Cloud Learning की ऐप डाउनलोड कर लो, उसमें आपको डिटेल मिल जाएंगी। AWS solution architect Hindi training वाला डाउनलोड कर लेना या मेरे व्हाट्सएप नंबर पे कांटेक्ट कर लो, ठीक है। बहुत सिंपल है। डेवऑप्स तीसरी टेक्नोलॉजी जो मुझे लगती है वो डेवऑप्स काफ़ी पॉपुलर है, ठीक है। तो या तो क्लाउड सिक्योरिटी में चले जाओ या फिर आर्किटेक्ट वाली लाइन में चले जाओ जिसमें इंफ्रा मैनेजमेंट है, ठीक है। प्रोग्रामिंग उतना नहीं है, है प्रोग्रामिंग ऐसा नहीं होगा, बिल्कुल नहीं होगा, लेकिन थोड़ा बहुत ही रहेगा। क्लाउड आर्किटेक्ट में चले जाओ या फिर डेवऑप्स में आ जाओ। डेवऑप्स उनके लिए काफ़ी परफेक्ट है जो ऑलरेडी किसी डेवलपमेंट में है, लाइक प्रोग्रामिंग लैंग्वेज में है, जिनको पाइथन आता है या जावा आता है, मेरे ख्याल से उनके लिए तो सुभान अल्लाह है, राइट। पीएचपी अगर आपको आता है तो आप बहुत इजीली स्विच आउट कर सकते हो डेवऑप्स वाले प्रोफाइल पे, ठीक है। कोई भी आप एक क्लाउड सीखो और उसके बाद अगर आप पावर शेल आता है तो एज्योर में बड़ी इजीली जा सकते हो। तो डेवऑप्स वाला प्रोफाइल आपको काफ़ी सूट करता है क्योंकि ऑलरेडी जो सॉफ्टवेयर डेवलपमेंट का काम हो रहा था वो काम अब ऑपरेशन की टीम अलग होती थी, डेवलपमेंट की टीम अलग होती थी, अभी दोनों का कॉम्बिनेशन टाइप हो गया है और टूल आ गए हैं डेवऑप्स के। अच्छा, एक टूल रह गया गिट का सर्टिफिकेशन भी आप कर सकते हो। Git, Docker, Kubernetes, Jenkins, Ansible, Terraform, ये डेवऑप्स के टूल हैं और ये आपको ज़रूर लर्न करने चाहिए। आप डेवऑप्स के प्रोफाइल में जाओ, आप इजीली कर सकते हो, है ना। और सैलरी काफ़ी अच्छी मिलती है, डेवऑप्स वाले लोगों की काफ़ी डिमांड है। अगर आप मतलब क्लाउड आर्किटेक्ट के रोल पे भी आपको डेवऑप्स का काम आपको पता होना चाहिए एग्जैक्टली कि क्या है, तो ये आपस में लिंक्ड है, है ना। और आर्किटेक्ट वाले बंदे से ये एक्सपेक्टेशन रहती है कि उसको डेवऑप्स का काम पता है, हालांकि वो काम नहीं करेगा लेकिन उसको डेवऑप्स की नॉलेज होगी, तो ये एक बड़ा फैक्टर आता है, ठीक है। तो सैलरी मिल जाती है twenty two twenty five lakhs per annum आप इजीली एक्सपेक्ट कर सकते हो। अगर इनके कोर्स करना चाहते हो तो एक वेबसाइट है स्किलशेयर, जिसके लिंक मैंने दिए हुए हैं, वो आपको by default seven days free मिलता है, लेकिन अगर आप मेरे लिंक यूज़ करते हो तो वो आपको वन मंथ का सब्सक्रिप्शन मिल जाता है। सिंपली क्रेडिट कार्ड से रजिस्टर करो और वन मंथ फ्री सब्सक्रिप्शन ले लो। बहुत रीज़नेबल उसके शायद ईयरली चार्जेस बहुत रीज़नेबल हैं, ठीक है। मैंने तो सब्सक्रिप्शन लिया हुआ है और मतलब काफ़ी अच्छा है, और उस पर काफ़ी सारे जो अच्छे अच्छे टीचर्स हैं उन्होंने कोर्सेज डाले हुए हैं। तो आप कोई भी कोर्स अगर लर्न करना चाहते हो तो वहाँ पे जाके आप लर्न करो। मैंने भी अपना AWS का कोर्स वहाँ पे डाला हुआ है और सेल्फ लर्निंग कर सकते हो यहाँ पे, और बहुत अच्छे अच्छे कोर्स आपको मिल जाते हैं। तो वहाँ पे आप अगेन वही रिव्यू देखो, रेटिंग देखो और इजीली कर सकते हो। वन मंथ फ्री है, ट्राई करके देखो, पसंद आए तो करो, नहीं तो छोड़ सकते हो। बहुत अच्छी चीज़ है, तो करना चाहिए। <coughs> सॉरी। और अगर आप कहीं से ट्रेनिंग लेते हो तो किसी भी अच्छे ट्रेनर से ट्रेनिंग ले लो, बहुत यूज़फुल रहेगा अगर आप आईटी में करियर बनाना चाहते हो। एज़ पर मी ट्रेनिंग का तो कोई रिप्लेसमेंट नहीं है, अगर कोई अच्छे ट्रेनर से ट्रेनिंग लेते हो तो वो बहुत यूज़फुल रहेगा। तो टॉप थ्री जॉब्स बिल्कुल बिंदास घुस सकते हो उसमें। सो फोर्थ जो सर्टिफिकेशन है गाइस, जो अभी क्वाइट पॉपुलर है और ये शुरू से ही पॉपुलर रहा है, it is about PMP, project management. Okay, PMP, Prince two, ITIL, ये सब सर्टिफिकेशन है प्रोजेक्ट मैनेजमेंट के लिए और आप प्रोजेक्ट मैनेजमेंट में जा सकते हो। तो प्रोजेक्ट मैनेजमेंट जिसमें हम, आप देखते हो कि आपकी कंपनी में कोई ना कोई प्रोजेक्ट मैनेजर होगा जो उस पूरे प्रोजेक्ट को हैंडल कर रहा होगा, राइट। या मैनेजमेंट से रिलेटेड लाइक जितने भी लोग हैं वो अधिकतर प्रोजेक्ट मैनेजमेंट में जा सकते हैं और इस लाइन में काफ़ी स्कोप है। हाँ, अभी एक ये आ गया है कि आपको टेक्निकल नॉलेज होना चाहिए, आ, क्योंकि काफ़ी चैलेंज फेस कर रहे हैं लोग। पहले एक कल्चर था कि मैनेजर्स होते हैं और वो ही लोग उसको हैंडल करते हैं। वो टेक्निकल नहीं भी होते तो भी उतना चलता था, बट अभी ये थोड़ा सा ट्रेंड चेंज हुआ है एंड टेक्निकल इंफॉर्मेशन या टेक्निकल नॉलेज एक्सपेक्ट करी जाती है। But still if you go for PMP Prince 2 certifications you can go for project management, और उसके बाद आप थोड़ा भी आपको टेक्निकल नॉलेज है तो आप उसके बिहाफ पे प्रोजेक्ट मैनेजमेंट का काम कर सकते हो एंड 20 टू 30 लैक्स आप पर एनम इजीली अर्न कर सकते हो and it can give more depend upon your certification and skill set. Fifth top certification is about database administrator, and if it, it is still quite heavily in use, popular. Database administrator की जॉब को ज़्यादा इम्पैक्ट नहीं पड़ा है ड्यू टू क्लाउड। इम्पैक्ट तो काफ़ी है, लेकिन जो एक्चुअली जो टेक्निकल वर्क था, लाइक अभी भी उनको अगर जो डेटाबेस पे एक्चुअली काम करते हैं वो काम तो अभी भी अवेलेबल है, राइट। जो उससे रिलेटेड जो एडमिनिस्ट्रेशन का वर्क था वो काफ़ी कुछ चेंज हो गया है। तो जो डेटाबेस एडमिनिस्ट्रेशन ही काम करते थे, जो सिर्फ डेटाबेस में काम नहीं करते थे वहाँ पे, तो उनको तो काफ़ी इम्पैक्ट पड़ा है, क्योंकि ये रादर देन थोड़ा इजी हो गया है। यहाँ पे आप रेप्लिका क्रिएट कर रहे हो, बैकअप ले रहे हो, काफ़ी कुछ इजी हो गया कंपेयर टू दैट। बट जो प्योर डेटाबेस का काम है वो अभी भी काफ़ी ज़्यादा डिमांड में है और वो सर्टिफिकेशंस डेफिनेटली आप कर सकते हो। उसके साथ में अगर आप क्लाउड का सर्टिफिकेशंस करते हो तो डेफिनेटली काफ़ी ज़्यादा यूज़फुल रहता है। डेटाबेस के लिए भी काफ़ी सारे टूल्स आ गए हैं, जैसे आप स्नोफ्लेक सर्टिफिकेशन पे जा सकते हो, सैप है ना काफ़ी टाइम से चल रहा है, ओरेकल सर्टिफिकेशंस ये आप ज़रूर कर सकते हो। और इसके साथ में प्लस अगर आप cloud certification करोगे तो आई थिंक वो ज़्यादा यूज़फुल रहेगा। देन एक जो पॉइंट था डिजिटल मार्केटिंग। डिजिटल मार्केटिंग मैंने अभी तक नहीं देखा, मतलब मैंने भी ज़्यादा फोकस नहीं किया था, and I am also surprise कि डिजिटल मार्केटिंग काफ़ी ज़्यादा एक्चुअली डिमांड में है। और अगर आप देखते हो facebook पर, इंस्टाग्राम पर, आजकल मार्केटिंग काफ़ी ज़्यादा होती है। मार्केटिंग मतलब हमेशा स्टार्टिंग से काफ़ी ज़्यादा एक बड़ा सेक्टर रहा है एंड ये एक क्वाइट यूज़फुल सब्जेक्ट है। व्हाट आई से कि अगर आप डिजिटल मार्केटिंग का सर्टिफिकेशन करते हो, इसमें काफ़ी ज़्यादा अच्छी डिमांड है और बहुत ज़्यादा टेक्निकल काम आपको नहीं करना होता। और अगर आप धीरे-धीरे इसमें एक्सपर्टाइज लेते हो तो आपको अगर पता है कि facebook पे या अगर आप इसका कोर्स या सर्टिफिकेशंस करते हो तो definitely you know the tricks, और उसके थ्रू आप काफ़ी अपने कंटेंट को काफ़ी ज़्यादा पॉपुलर कर सकते हो। तो इसमें काफ़ी अच्छा स्कोप है एंड जो लोग टेक्निकल में बहुत ज़्यादा काम नहीं करना चाहते, आई थिंक ये एक परफेक्ट सॉल्यूशन है। और इसमें अर्निंग भी आपका ये तो समहाउ आप कह सकते हो कि एक रेंज है, बट अर्निंग आपका कोई लिमिट नहीं है। अगर आप अपना कोई बिजनेस करते हो या अगर आप काम करते हो तो काफ़ी इजीली इसमें बहुत इजीली टूल्स अवेलेबल होकर या सॉफ्टवेयर के थ्रू आप काफ़ी इजीली इसमें काम कर सकते हो। Again this is my thought, आपका क्या कहना है इस बारे में, आपका व्यू क्या है, I will be happy to know that. Then programming, so another certifications like, uh, yes, another IT certifications you can go for programming, right? Uh, cloud का तो ज़रूरी है, अभी भी स्टिल वो है, लेकिन उस पर काम करने के लिए आपको कुछ लैंग्वेज आना चाहिए एंड वो अभी तक एक्सपायर नहीं हुआ है। लैंग्वेज ऐसा नहीं है कि अभी भी आपको कोड लिखना इजी ज़रूर हो गया है, बट स्टिल आपको कंसेप्ट्स या लॉजिक तो अभी भी लगाना पड़ता है और लैंग्वेज आपको ज़रूर आना चाहिए। एंड पाइथन आज के टाइम में काफ़ी ज़्यादा पॉपुलर है, तो आई सजेस्ट यू कि आप पाइथन कर सकते हो, पाइथन आपको ज़रूर करना चाहिए। जावा काफ़ी पॉपुलर है, जावा अभी तक बिल्कुल मार्केट से नहीं गया है। I still remember around 15-16 years back जब मेरे सर कहा करते थे कि जावा नहीं जाएगा, आई वॉज थिंकिंग कि भाई नहीं ऐसा तो नहीं होगा शायद, क्योंकि आईटी तो बहुत जल्दी जल्दी चेंज होता है, हम लोग सोचते थे, बट जावा अभी तक नहीं गया है और it is still very popular. तो आप अगर जावा करते हो तो बहुत ही सॉलिड प्रोग्रामिंग लैंग्वेज है और बहुत यूज़फुल है। इसके साथ में आप लाइनक्स स्क्रिप्टिंग करो या और किसी ना किसी एक पर्टिकुलर लैंग्वेज पे बहुत अच्छी कमांड ज़रूर लो। जावा हो सकती है, पाइथन हो सकती है, इसमें मैं पीएचपी इंक्लूड करना भूल गया हूँ तो पीएचपी करो। और ये जेसन या एमएल स्क्रिप्टिंग लैंग्वेज है, लाइनक्स स्क्रिप्टिंग काफ़ी सिंपल है, आ, आप इजीली कर लोगे अगर आपको पाइथन या जावा या पीएचपी आता है। So this is my point. अगर आप कुछ और प्रोग्रामिंग लैंग्वेज ऐड करना चाहते हो तो ज़रूर डेफिनेटली ऐड करिएगा। Then big data certification, big data, data analysis is also going on a lot, right? और यहाँ पे आप डेटा एनालिसिस के लिए भी जैसे बोला कि भी डेटा एनालिसिस आज के टाइम में बहुत बड़ी चीज़ हो गई है। डेटा, बहुत डेटा आ रहा है क्लाउड से, बहुत सारी एप्लीकेशन आप जो यूज़ कर रहे हो, डेटा बहुत आ रहा है। तो ये जो डेटा आ रहा है, इस डेटा पे एनालिसिस करने के लिए टूल्स चाहिए और हडूप, स्काला एंड जो अदर अदर टूल्स हैं। मैं डेटाबेस से बहुत ज़्यादा बिलोंग नहीं करता, बट स्टिल I know कि डेटा की फील्ड काफ़ी अच्छी चल रही है और डेटाबेस बिग डेटा आपके लिए ज़रूर यूज़फुल सर्टिफिकेशन है and definitely you can go for it. Nine certification I will say कि मशीन लर्निंग अभी इतना पॉपुलर नहीं हुआ है, बट एक यूनिक मतलब आपका कह सकते हो कि आ, ये जो सब्जेक्ट है ना machine learning and AI, artificial intelligence, ये, ये फ्यूचर है और काफ़ी लोग जो इसमें आई थिंक अगर आप लोग इसमें आज इन्वेस्ट करते हो तो ये बहुत बड़ी डील है आपके लिए। तो ये सर्टिफिकेशन ऐसे हैं जिसमें बहुत ज़्यादा लोग अभी जैसे मुझको लगता है कि मैंने देखा है कि cloud certifications में लोग काफ़ी जा रहे हैं, क्लाउड सिक्योरिटी में लोग काफ़ी जा रहे हैं, लेकिन ये हिडन स्किल सेट है। अगर आप काफ़ी लोग इसमें नहीं जा रहे हैं, है ना, आ, इसमें हैं लेकिन प्योर मतलब क्योंकि काफ़ी प्रोग्रामिंग का रहता है और लॉजिक थोड़ा स्किल सेट मतलब मैं समझता हूँ कि इसमें एडवांस चाहिए, लेकिन इसकी डिमांड यूज़ होने वाली है एंड ये आपके लिए बहुत वर्थ करेगा अगर आपका मशीन लर्निंग या आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस में आप जाते हो तो आप इसको ज़रूर यूज़ करिए एंड ये एक अच्छा सर्टिफिकेशन आपके लिए हो सकता है। And last and not least networking certifications हैं। networking certifications, नेटवर्किंग स्टिल अभी तक आउटडेटेड तो नहीं हुआ है, लेकिन नेटवर्किंग का काफ़ी काम ऑलरेडी क्लाउड ने कवर कर दिया है, तो आई थिंक नेटवर्किंग का स्कोप काफ़ी कम हुआ है कंपेयर टू अर्ली डेज, जब नेटवर्किंग की काफ़ी ज़्यादा डिमांड रहती थी और काफ़ी जॉब डेडिकेटेड जॉब रहता था, क्योंकि हर कंपनी का अपना डेटा सेंटर है तो उसको मैनेज करना होता था। बट अभी आपका नेटवर्किंग लॉजिक अगर आपको पता है तो आप इजीली वीपीसी या मतलब एजोर में जो भी आप नेटवर्क क्रिएट कर सकते हो, देन अकॉर्डिंगली टू सेट कर सकते हो। बट स्टिल नेटवर्किंग की नॉलेज तो चाहिए ही चाहिए, और जो नेटवर्क डिज़ाइन होते हैं और बहुत सारी चीज़ें आती हैं जहाँ पे नेटवर्किंग का डिमांड बिल्कुल बिल्कुल बेसिक डिमांड है। अगर नेटवर्क नहीं होगा तो आगे कुछ भी नहीं हो सकता, तो ये बिल्कुल बेसिक डिमांड है और ये कभी भी नहीं जाने वाला है एज़ पर मी ऑल्सो। तो आप networking certification कर सकते हो, ए डब्ल्यू एस के अंदर भी स्पेशलिटी एग्ज़ाम है, आई थिंक एज्योर में भी होगा, और सी सी एन ए और सी सी एन पी आप कर सकते हो। सी सी एन ए से आप स्टार्ट कर सकते हो और मैं भी सी सी एन ए आप जा सकते हो, सी सी एन पी भी आप जा सकते हो, सी सी एन पी भी काफ़ी डिमांड में रहेगा। और उसके साथ में अगर आप cloud certification करोगे तो it is, it will be super skill set. Okay, so I think ये सर्टिफिकेशंस हैं जो मुझे लगता है कि टॉप IT certifications हैं, एंड अगर आप आईटी में करियर बनाना चाहते हो तो ये सर्टिफिकेशंस आप डेफिनेटली आप किसी भी एक टीम को पकड़ो और उसमें जा सकते हो। जो भी आपका एरिया ऑफ इंटरेस्ट है उसमें अगर आपको नेटवर्किंग का है तो आप नेटवर्किंग में जाइए, C C N A and then फिर सी सी एन पी करिए और साथ में आप cloud certification करिए, बहुत आपको यूज़फुल होगा। एंड सिमिलर वे में अगर आप डेटाबेस में हो तो डेटाबेस में बिग डेटा पे जाइए, बिग डेटा में काफ़ी डिमांड है। स्नोफ्लेक में जाइए जो नए टूल्स आ गए हैं, राइट। क्लाउड सिक्योरिटी में जाइए, डेडिकेटेड एक जॉब है, राइट। सो इस तरीके की आप अलग अलग डिफरेंट सर्टिफिकेशंस हैं और If you ask me, ये अलग अलग स्ट्रीम्स हैं, अलग अलग लाइन्स हैं जहाँ पे आप करियर बना सकते हो। And I think these lines are best जहाँ पे आपको एक अच्छी इनकम भी ज़रूर मिलेगी। तो आई होप ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। अगर आपने अभी तक cloud learning mobile app download नहीं किया है तो आप कर सकते हो। ये चैनल को आप लाइक कर सकते हो और अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर कर सकते हो। Play store में अगर आप जाओगे तो Play store में आपको Cloud Learning की ऐप मिल जाएगी, विदाउट स्पेस है, एंड यहाँ से आप इसको इजीली डाउनलोड कर सकते हो, इंस्टॉल कर सकते हो। इंस्टॉल करने के बाद ये कोड मांगता है, तो वो कोड है basically Z Q K F N organisation code, जहाँ पे आपको Cloud Learning के कोर्सेज मिल जाते हैं। मैं AWS के कोर्सेज कराता हूँ, तो अगर आप AWS का कोर्स करना चाह रहे हो तो फ्रॉम एट नवंबर सॉरी एट अक्टूबर मैं स्टार्ट कर रहा हूँ नया बैच, सॉल्यूशन आर्किटेक्ट एसोसिएट का है एंड बहुत रीजनेबल प्राइस में है। तो आप इसको अगर इंस्टॉल करोगे तो आपको वहाँ पे डिटेल्स मिल जाएगी। अगर आपका कोई फर्दर क्वेश्चन है तो आप मुझे कांटेक्ट कर सकते हो on this number regarding training, या आप मुझे व्हाट्सअप कर सकते हो, क्योंकि कई बार कॉल पिक करना बहुत मुश्किल हो जाता है, बट आप व्हाट्सअप करोगे तो मैं आपको डेफिनेटली रिप्लाई कर पाऊँगा। तो आप यहाँ पर मुझे कॉन्टेक्ट कर सकते हो। इसी के साथ आई होप गाइस ये आपको वीडियो पसंद आया होगा। पसंद आया है तो लाइक ज़रूर कर दीजिएगा एंड अपना फीडबैक देने से बिल्कुल भी मत चूकिएगा। Thank you for watching this video. Bye bye.